हेलो गाइज, मेरा नाम है Gulshan Kumar और स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। तो गाइज आज मैं आपको तीन ऐसे स्टंट्स के बारे में बताऊंगा जिसे अगर आप लोग सीख लेते हो तो आप लोग अपना वीडियो Instagram रील वीडियो बनाकर Instagram पे वायरल कर सकते हो। तो गाइज अगर आप लोग मुझसे कोई भी क्वेश्चन वगैरह स्टंट से रिलेटेड या फिर बात करना चाहते हो तो आप लोग मुझे Instagram पे फॉलो कर लो। मुझे Instagram पे फॉलो करने के लिए टाइप करना K U M A R G U L S H A N seven four five. वहाँ पे ये सर्च करके मुझे फॉलो करना, मैसेज करना, या फिर मैं लाइव आऊँगा तो आप लोग मुझसे लाइव भी बात कर सकते हो। तो गाइज चलो मैं अपना आज का वीडियो स्टार्ट करता हूँ। तो हमारी सबसे पहली स्टंट होती है वो होती है Webster फ्रंट फ्लिप। देखो गाइज अगर कोई भी छोटे छोटे वीडियोज़ के जो भी पंद्रह सेकंड तीस सेकंड वीडियो के जो प्लेटफॉर्म होते हैं वहाँ पे अगर आप लोग जो मैं अभी आपको तीन स्टंट्स के बारे में बताऊंगा वो अगर आप लोग सीखते हो तो आप लोग वहाँ पे अपना वीडियो वायरल करोगे, ये मेरी गारंटी है। तो सबसे पहली स्टंट होती है वो होती है Webster फ्रंट फ्लिप। देखो गाइस Webster सीखने से पहले आपको थोड़ा सा वार्म अप वगैरह भी करना होता है। तो वार्म अप इस तरह से आप लोग कर सकते हो, इस तरह से कार्डियो वगैरह कर सकते हो। और देखो इसमें पैर को किक करना होता है, मतलब आपके जो अपोजिट पैर होता है, एक पैर से तो आप लोग ज़मीन को पुश करते हो और दूसरे पैर से आपको ऊपर किक करना होता है। तो उसके लिए आप लोग इस तरह से एक्सरसाइज कर सकते हो। इस तरह से देख लो आप लोग को पैर इस तरह से झटका देकर किक करके ऊपर की ओर इस तरह से करना है। तो ये एक्सरसाइज अगर आप लोग करोगे तो आप लोग Webster बहुत ही आसानी से कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको क्या करना होता है, सबसे पहले आपको वार्म अप करना होता है, उसके बाद में आपको थोड़ा सा ये सब थोड़ा थोड़ा एक्सरसाइज करना होता है। और देखो ये करने के बाद में आपको फ्रंट हैंड स्प्रिंग करने के लिए थोड़ा सा करना होता है ब्रिज एक्सरसाइज की प्रैक्टिस। देखो ब्रिज एक्सरसाइज करने से आप लोग फ्रंट हैंड स्प्रिंग बहुत ही आसानी से कर सकते हो। तो इसके लिए आपको थोड़ा सा ब्रिज एक्सरसाइज करना होगा, तो ब्रिज एक्सरसाइज आप लोग कर लो, इस तरह से होती है, देख लो आप सभी लोग। तो Webster फ्रंट फ्लिप सीखने के लिए सबसे पहले आपको करना होता है थोड़ी सी स्ट्रेचिंग। स्ट्रेचिंग इस तरह से करना है, देख लो आप लोग। तो इसी तरह से स्ट्रेचिंग अगर आप लोग कर लेते हो उसके बाद में आपको करना होता है फ्रंट हैंड स्प्रिंग। तो फ्रंट हैंड स्प्रिंग इस तरह से करना है। सबसे पहले आपको रनिंग करके एक पॉइंट पे इस तरह से जाना होता है। जाने के बाद में आपको वहाँ पे अपना हाथ इस तरह से स्ट्रेट रखना होता है। स्ट्रेट रखने के बाद में आपको एक पैर से ज़मीन को पुश करना है और दूसरे पैर से ऊपर किकअप करना है, इस तरह से देख लो आप सभी लोग। तो इसी तरह से करना होता है आपको, इसका बार बार प्रैक्टिस करो। मैंने बहुत सारी अपने वीडियोज़ में बताई है, तो आप लोग वो वीडियो भी देख सकते हो। मैंने फ्रंट हैंड स्प्रिंग के ऊपर एक वीडियो बनाई है, तो आप लोग देख सकते हो। और आपको इसी तरह से थोड़ा सा प्रैक्टिस करना होता है। पहले आप लोग इसे पूरी तरह से कंप्लीट कर लो, उसके बाद में आपको करना होता है Webster फ्रंट फ्लिप की प्रैक्टिस। देखो गाइस Webster फ्रंट फ्लिप की प्रैक्टिस इस तरह से होती है।
आपको इस तरह से पहले रनिंग करके जाना होता है। रनिंग करके जाने के बाद में पहले आप लोग ऊंचे जगह से ट्राई करो। देख लो इस तरह से जैसे मैं कर रहा हूँ। तो सबसे पहले आपको रनिंग करके जाना होता है, अपना एक पैर नीचे रखना होता है और दूसरे पैर से ऊपर ज़ोर से किक करना होता है और हाथ से अपने बॉडी को इस तरह से प्रेशर से रोटेट करना होता है और आपकी लैंडिंग पहले इस तरह से होती है। देख लो आप लोग। तो पहली बार आप लोग ठीक से नहीं कर पाओगे, आप लोग की लैंडिंग ठीक से नहीं हो पाएगी, लेकिन आप लोग जब इसका रेगुलर प्रैक्टिस करोगे तब आप लोग इसे पूरी तरह से कंप्लीट कर लोगे। तो गाइज आपको बार बार यही प्रैक्टिस करना है, पहले ऊंचे जगह से करना है, फिर धीरे धीरे इसे प्लेन सरफेस पे लेकर आना होता है। तो पहले आप लोग ऊंचे जगह से ट्राई करो, सैंडी एरिया या फिर ग्रेसी एरिया या फिर gymnastics मैट्स वगैरह पे ट्राई करो, तो वहाँ पे आपको इंजूरीज नहीं होगी। तो आप जाओ पहले वहाँ पे ट्राई करो और रेगुलर प्रैक्टिस करो, बहुत ही जल्द आप इसे पूरी तरह से कंप्लीट कर लोगे। तो गाइज हमारी जो दूसरी फ्लिप होती है वो होती है बैक हैंड स्प्रिंग। जी हाँ दोस्तों, आपको मैं बताना चाहता हूँ कि बैक हैंड स्प्रिंग एक ऐसा स्टंट है जिसे आप लोग हर जगह पे कर सकते हो। इससे आप लोग बहुत अच्छी अच्छी वीडियोज बना सकते हो, वीडियोज यूट्यूब पे अपलोड कर सकते हो या फिर Instagram रील पे अपलोड कर सकते हो। इसका रिस्पॉन्स भी बहुत अच्छा मिलता है। तो आपको करना होता है बैक हैंड स्प्रिंग। तो बैक हैंड स्प्रिंग की प्रैक्टिस करने के लिए आपको क्या क्या करना होता है मैं आपको पूरी डिटेल्स में यहाँ पे बता रहा हूँ। देखो आप लोग, सबसे पहले सबसे पहले आपको क्या करना होता है, सबसे पहले आपको करना होता है ब्रिज एक्सरसाइज। देखो अगर आप लोग बैक हैंड स्प्रिंग सीखना चाहते हो तो आपको ब्रिज एक्सरसाइज करना होगा पहले। तो पहले आप लोग ब्रिज एक्सरसाइज करो, थोड़ी सी थोड़ी सी ब्रिज एक्सरसाइज करने के बाद में आपको करना होता है हैंड स्टैंड। थोड़ा सा हैंड स्टैंड कर लो। हैंड स्टैंड करने के बाद में हैंड स्टैंड पुश इस तरह से, इस तरह से करना होता है। उसके बाद में आपको करना होता है आज जंप, इस तरह से। देख लो जैसे मैं कर रहा हूँ सेम टू सेम आपको वैसे ही करना है। देखो अगर आप लोग बिना सपोर्ट के घर पे ही सीखना चाहते हो इस बैक हैंड स्प्रिंग को, तो सबसे पहले आपको क्या करना होता है, सबसे पहले आपको मंकी फ्लिप करना होता है। जी हाँ दोस्तों, monkey flip back hand spring करने के लिए सबसे अच्छा तरीका है। आप लोग इसे पहले ट्राई करो। मंकी फ्लिप इस तरह से होती है, देख लो आप लोग। सबसे पहले आपको अपना हाथ इस तरह से रखना होता है, रखने के बाद में आपको अपना पैर को इस तरह से किक करना होता है, अपने कमर को इस तरह से बेंड करना होता है और इस तरह से रोटेशन करने की कोशिश करनी होती है। देख लो अगर आप लोग इसे पहले कर लेते हो उसके बाद में आप लोग बैक हैंड स्प्रिंग बहुत ही आसानी से घर पे बिना सपोर्ट के ही सीख सकते हो, बिना डर के ही। तो गाइस देखो क्या करना होता है फिर। सबसे पहले अगर आप लोग ये मंकी फ्लिप सीख लेते हो उसके बाद में आपको बैक हैंड स्प्रिंग करने के लिए इस तरह से करना होता है। सबसे पहले आप लोग मंकी फ्लिप के जैसा मतलब एक एक हाथ ऐसे करके रखो और फिर बैक हैंड स्प्रिंग करने की कोशिश करो। देखो पहली बार में आप टेढ़ा करोगे, लेकिन धीरे धीरे अगर आप लोग इसका प्रैक्टिस करते हो, डेली करते हो, तो आप लोग इसे पूरी तरह से कंप्लीट कर लोगे। देखो तो फिर आपको करना होता है सबसे पहले जंप करना होता है, उसके बाद में अपने कमर को इस तरह से मोड़ना होता है, हाथ को स्ट्रेट रखना होता है और पीछे पलटने की कोशिश करना होता है। और पीछे पलटने के बाद में अपने पैर को इस तरह से रखना होता है स्ट्रेट, और उसके बाद में इस तरह से आपकी लैंडिंग होती है। तो गाइज यही प्रैक्टिस आपको डेली करनी होती है, रेगुलर करनी होती है आप। लेकिन अगर आपको और भी ज़्यादा प्रॉब्लम्स हो रही है, क्रिएट हो रही है, डर लग रही है, नहीं कर पा रहे हो, तो आप अपने फ्रेंड के मतलब फ्रेंड को बोलकर उससे सपोर्ट भी ले सकते हो। तो ट्राई करो, बहुत ही आसान है यार, आप लोग बहुत ही जल्द सीख जाओगे। और डेली प्रैक्टिस करना होगा। ये भी स्टंट आप लोग जिम्नास्टिक मैट्स या फिर सैंडी एरिया, ग्रेसी एरिया पे कर सकते हो। बहुत ही आसान स्टंट है यार। आप लोग सिर्फ सोचते हो कि ये हार्ड है, लेकिन हार्ड बिल्कुल भी नहीं है। आप लोग इसे ट्राई करो, बहुत ही जल्द आप इसे पूरी तरह से कंप्लीट कर लोगे। तो गाइज हमारी थर्ड और लास्ट फ्लिप होती है, वो होती है साइड फ्लिप। तो साइड फ्लिप स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी लोगों को बोलना चाहता हूं कि अगर आप सभी लोगों को वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक कर देना। जितना हो सके उतना लाइक करना यार, क्योंकि जितना आप लोग लाइक करोगे, जितना ज़्यादा आप लोग लाइक करोगे, उतने जल्दी जल्दी मैं स्टंट का वीडियो अपने चैनल पे अपलोड करूंगा। तो लाइक कर देना ज़रूर। और चलो मैं अपना वो थर्ड फ्लिप स्टार्ट करता हूँ। तो जो साइड फ्लिप होता है वो इस तरह से किया जाता है। सबसे पहले आपको करना होता है हाई जंप। देखो इसमें हाई जंप बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप लोग साइड फ्लिप करते हो तो हाई जंप आपको करना होता है सबसे पहले। तो हाई जंप करने के लिए इस तरह से आप लोग कर सकते हो। सबसे पहले आप लोग इस तरह से अपने पैर को आ, मतलब जंप करना है, ज़मीन को पुश करके इस तरह से, और अपने थाई को मतलब अपने थाई को चेस्ट में इस तरह से टच करना है। इस तरह से टच करो सबसे पहले, देख लो। तो इसी तरह से आपको करना है। उसके बाद में आपको करना होता है साइडवर्ड रोल। देखो गाइस साइडवर्ड रोल इस तरह से होता है, आप लोग देख लो। सबसे पहले आपको इस तरह से पलटने की कोशिश करना होता है, यही होता है साइडवर्ड रोल, इसी को आपको करना है। देख लो गाइस, तो ये हो गई। उसके बाद में आपको करना होता है साइड फ्लिप की प्रैक्टिस। देखो साइड फ्लिप करने के लिए आपको क्या-क्या आना चाहिए ये मैं आपको बताना चाहता हूँ। साइड फ्लिप करने के लिए सबसे पहले आपको हाई जंप आना चाहिए, पूरी अच्छे तरीके से आना चाहिए। उसके बाद में साइड रोल, तो ये तो आसान है यार, ये तो आप लोग कर ही लोगे। तो उसके बाद में आप लोग साइड फ्लिप की प्रैक्टिस किस तरह से करोगे, सबसे पहले देखो, सबसे पहले आपको रनिंग करके इस तरह से जाना होता है। एक पॉइंट पे इस तरह से अपना पैर इस तरह से रखना होता है और जंप करने की कोशिश करना होता है। पहले तो जंप ही करना होता है, देख लो आप लोग। सबसे पहले आपको रनिंग करके जाना है, अपने टो से जंप करना है, अपने पैर के टो से जंप करना है। जंप करने के लिए आप लोग ज़ोर से, जितना ज़ोर से ज़मीन को पुश करो, अपना हाथ इस तरह से ऊपर झटका देकर ऊपर उड़ने की कोशिश करो। ऊपर उड़ने के बाद में, ऊपर उड़ने के बाद में आपको अपना पैर इस तरह से अपने चेस्ट में टच करने की कोशिश करना है और अपने फेस को इस तरह से, मतलब जैसे साइडवर्ड रोल में आप लोग कर, करते थे उसी तरीके से आपको इस तरह से करना है। करने के बाद में आपको कोशिश करना है साइड फ्लिप करने की।
देखो फर्स्ट टाइम आप लोग इसे नहीं कर पाओगे, थोड़ी सी लैंडिंग आपकी ख़राब हो सकती है फर्स्ट टाइम में, लेकिन आप लोग इसका रेगुलर प्रैक्टिस करोगे। सबसे पहले आपको ये जितने भी एक्सरसाइज मैंने यहाँ पे बताया है आपको करना होगा। और जब भी आप लोग इसका प्रैक्टिस करने जाओ तो सबसे पहले आप लोग अपने बॉडी को थोड़ा सा वार्म अप कर लो। वार्म अप करने के बाद में फिर इसका प्रैक्टिस करो। सबसे पहले यही करना होता है, जंप करके जाना होता है, अपने टो से ज़मीन को पुश करके ऊपर ज़ोर से झटका देकर जितना हो सके उतना आप लोग ऊपर उड़ने की कोशिश करो। अपना पैर को इस तरह से अपने चेस्ट में, मतलब अपने थाई को, सॉरी, अपने थाई को इस तरह से अपने चेस्ट में टच करने की कोशिश करो। टच करने के बाद में पकड़ने की कोशिश करो, अपने पैर को इस तरह से पकड़ने की कोशिश करो और इस तरह से साइडवर्ड रोल, जिस तरह से मैंने बताया था फर्स्ट स्टेप में, सेकंड स्टेप में कि आपको साइडवर्ड रोल करना है, तो उसी तरीके से यहाँ पे आपको साइडवर्ड रोल ऊपर में करना है, हवा में, एयर में। तो इसी तरीके से आप लोग जंप करो, फिर उसके बाद में अपने पैर को पकड़ो, अपना फेस इस तरह से साइडवर्ड रोल के जैसा करो और उधर पलटने की कोशिश करो। बस इतना सही है, थोड़ा सा प्रैक्टिस करना होगा आप सभी लोगों को। ये जितने भी स्टंट मैंने तीन स्टंट आपको बताए हैं वो अगर आप लोग सीख जाते हो तो आप लोग बहुत अच्छे अच्छे वीडियो बना सकते हो, parkour वीडियो बना सकते हो, Instagram Reels video बना सकते हो, यूट्यूब वीडियो बना सकते हो, बहुत अच्छी अच्छी वीडियो आप लोग बना सकते हो, आप लोग फेमस हो सकते हो। तो ज़रूर सीखना, बहुत ही ईजी स्टंट है यार। और जितना हो सके उतना प्रैक्टिस करो तभी आप लोग इसे सीख सकते हो। और गाइज इस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर कर देना, क्योंकि आप लोग जितना ज़्यादा शेयर करोगे उतना ज़्यादा मुझे motivation मिलेगा और भी नए नए स्टंट के वीडियोज बनाने के लिए। तो जितना हो सके उतना शेयर कर देना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर देना हमारे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए। कोई भी क्वेश्चन वगैरह पूछना चाहते हो तो नीचे कमेंट कर दो, मैं बहुत ही जल्द रिप्लाई दूंगा आप सभी लोगों को। तो गाइज यही था मेरा आज का वीडियो, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching guys, bye bye.